आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ हम सभी का फेवरेट शाही पनीर। और इसे एकदम रेस्टोरेंट जैसा बनाने के लिए मैंने आगे वीडियो में कुछ टिप्स बताए हैं जो आपको बहुत ही यूज़फुल लगेंगे। और अगर आप इन टिप्स को फॉलो करके ये शाही पनीर बनाएँगे तो आपका शाही पनीर एकदम रेस्टोरेंट जैसा बनेगा। तो चलिए इस इंटरेस्टिंग सी रेसिपी को शुरू करते हैं। तो शाही पनीर बनाने के लिए एक पैन में एक बड़ा चम्मच तेल डाल देंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा तो मैंने यहाँ पे दो प्याज लिए हैं जिसको मैंने इस तरह से रफली चॉप कर लिया है। प्याज को तब तक भून लेना है जब तक ये सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं और हल्का सा इनका कलर जो है वो ब्राउन नहीं हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी हो गए हैं और इनका कलर भी जो है वो थोड़ा-थोड़ा ब्राउन हो गया है। ये देखिए कुछ इस तरह से प्याज जो है ना वो ब्राउन हो जाने चाहिए। अब हम क्या करेंगे, इसमें ऐड कर देंगे तीन चार लहसुन की कलियाँ और एक इंच अदरक का टुकड़ा। इसको भी एक मिनट के लिए हमें प्याज के साथ भून लेना है जिससे कि अदरक और लहसुन का कच्चापन निकल जाए। ये स्टेप बहुत ज़रूरी है, अदरक और लहसुन को भूनना इसमें बहुत ज़रूरी होता है। अब हम क्या करेंगे, इसमें ऐड कर देंगे चार टमाटर मीडियम साइज़ के लिए है, मैंने उसको रफली चॉप कर लिया है। ये मैं बता रही हूँ आपको 300 ग्राम पनीर के लिए रेसिपी। इसके लिए मैंने दो प्याज और चार टमाटर लिए हुए हैं। टमाटर के साथ साथ ही हम इसमें डाल देंगे सात से आठ काजू और इसको भी टमाटर के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब हमें क्या करना है, यहाँ टमाटर को बहुत अच्छे से भून लेना है और सॉफ्ट कर लेना है। टमाटर जल्दी से भून जाए और सॉफ्ट हो जाए उसके लिए थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। और साथ ही यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ देगी मिर्च। देगी मिर्च से अच्छा सा कलर भी आ जाता है और हल्का सा तीखापन भी होता है। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच देगी मिर्च यूज़ करी है। मिला देंगे अच्छे से सारी चीज़ों को और अब हमें क्या करना है, ढक के इसको भून लेना है। भूनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है प्याज और टमाटर दोनों चीज़ों को। जैसे हम किसी भी सब्ज़ी बनाने के लिए भूनते हैं ना, वैसे ही इसको भून लेंगे टमाटर जब तक कि सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं। यहाँ पे मैंने टमाटर को अच्छे से भून लिया है, पाँच से सात मिनट हो गए हैं भूनते हुए और आप देख सकते हैं कि इसमें से ऑयल भी सेपरेट होना शुरू हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक कप के जितना पानी। मैंने 240 ml पानी डाला है इसमें। अच्छे से मिक्स कर देंगे पानी को। अब हमें क्या करना है, इन सारी चीज़ों को पानी में अच्छे से गला लेना है। अदरक, लहसुन, प्याज, टमाटर, काजू जो ये सब चीज़ें हमने डाली है ना, ये अच्छे से सॉफ्ट हो जानी चाहिए। अभी तक हमने इसको भूना है, अभी हम इसको और ज़्यादा गलाएंगे जिससे कि काजू और जो लहसुन और अदरक है ना बहुत अच्छे से गल जाएँ। तो यहाँ पे मैंने इसको दस मिनट के लिए गला लिया है लो टू मीडियम हीट पे। तो और आप देख सकते हैं सारी चीज़ें बहुत अच्छे से गल गई हैं। ये देखिए कुछ इस तरह से, ये देखिए प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन, काजू भी बहुत अच्छे से मैश हो रहे हैं। ये देखिए सबसे बड़ी निशानी ये है कि देखिए काजू हमने जो डाले थे ना, ये भी बिल्कुल अच्छे से मैश हो रहे हैं, मतलब बिल्कुल अच्छे से गल गए हैं। जब ये सारी चीज़ें अच्छे से गलेंगी ना तो ही आपकी जो ग्रेवी है ना बहुत अच्छी बनेगी। ये देखिए काजू कितने अच्छे से मैश हो रहा है, बिल्कुल इतना काजू मैश हो जाने तक आप यहाँ इस चीज़ को गला लेना है। तब हम क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे और इस मसाले को ठंडा हो जाने देंगे। जब ये मसाला पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा ना तब इसे मिक्सी में डाल के पीसना है। गरम-गरम मसाले को नहीं पीसें। गरम मसाला पीसने से क्या होगा ना तो ग्रेवी का कलर भी अच्छा नहीं आएगा और आपकी मिक्सी भी ख़राब हो जाएगी। और पीसते समय पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है।
अब एक पैन में मैंने यहाँ पे एक बड़ा चम्मच के जितना मक्खन ले लिया है। साथ ही इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच के जितना तेल, जिससे जो मक्खन है वो जलेगा नहीं। जब मक्खन अच्छे से पिघल जाएगा तब हम फ्लेम को एकदम लो कर देंगे, या फिर आप चाहें तो बिल्कुल बंद कर सकते हैं गैस को थोड़ी देर के लिए, जब तक कि हम इसमें सूखे मसाले ऐड कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच मैंने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्चें यूज़ करी है। कश्मीरी लाल मिर्च यूज़ करने से कलर ना बहुत अच्छा आता है, तो इस रेसिपी के लिए आप कश्मीरी लाल मिर्च ही यूज़ करें। मसालों को एक मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। फ्लेम को एकदम लो रखना है या फिर बंद रखना है, इस बात का ध्यान रखें, नहीं तो मसाले जल जाएँगे। अब ये जो हमने मसाला मिक्सी में डाल के पीसा था, जो प्यूरी बनाई थी, जो हमने ग्रेवी बनाई थी, वो डाल देंगे इसमें और इसको मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, अब आप फ्लेम को ऑन कर सकते हैं या फिर अगर आपने लो कर रखा है तो उसको मीडियम कर सकते हैं। अच्छे से तेल और मसालों को ग्रेवी के साथ मिक्स कर लेंगे और आप देख सकते हैं कितनी शाइनी और कितनी स्मूथ ग्रेवी हमारी बन के रेडी हुई है। इसीलिए मैंने आपसे कहा था कि ग्रेवी को ठंडा कर, मसालों को ठंडा करके ही पीसना है। जब आप मसालों को ठंडा करके पीसेंगे ना तो इस तरह की स्मूथ और एकदम सिल्की ग्रेवी बनेगी आपकी। अब हम गैस को लो टू मीडियम कर देंगे और इसको ढक देंगे पाँच से सात मिनट तक, जब तक कि ग्रेवी अच्छे से पक नहीं जाती है और इसमें से ऑयल सेपरेट होना शुरू नहीं हो जाता है। और यहाँ पे पाँच से सात मिनट मैंने इसको पका लिया है लो टू मीडियम हीट पे और आप देख सकते हैं तेल अच्छे से सेपरेट हो गया है और ग्रेवी हमारी अच्छे से पक चुकी है। ये देखिए, तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक कप के जितना पानी। मैंने जिस मिक्सी में मसाले को पीसा था उसी मिक्सी में एक कप पानी डाल के मैंने यहाँ पे यूज़ कर लिया है, जिससे कि सारा मसाला जो मिक्सी में चिपका हुआ है वो भी अच्छे से यूज़ हो जाएगा। अच्छे से मिक्स कर देंगे पानी को। ध्यान रहे कि जब हमें ग्रेवी पकानी है ना उस टाइम पे पानी नहीं डालना है, जब ग्रेवी बहुत अच्छे से पक जाएगी तब पानी डालना है। अक्सर लोग यही गलती करते हैं कि ग्रेवी के साथ पहले ही पानी डाल देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप ग्रेवी का टेक्सचर कितना स्मूथ और कितना सिल्की लग रहा है, लग रही है ना एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल ग्रेवी। तो यहाँ पे मैंने ये 300 ग्राम पनीर ले लिया है, जिसको इस तरह से क्यूब्स में कट कर लिया है, ये ऐड कर देंगे इसमें। साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी, हाथ से क्रश करके डाल देंगे, जिसके तिनके तिनके नहीं आने चाहिए, खाली इसका पाउडर आना चाहिए। साथ ही इसमें डाल देंगे एक चम्मच के जितना गरम मसाला पाउडर इस, और साथ ही डाल देंगे आधा चम्मच चीनी। अच्छे से मिक्स कर देंगे सारी चीज़ों को। आप चाहें तो इसके फ्लेवर को और इन्हेंस करने के लिए इसमें आधा चम्मच दालचीनी का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। मैंने गरम मसाले के साथ ही थोड़ा सा दालचीनी का पाउडर भी इसमें ऐड कर दिया था। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके ढक देंगे सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए, ज़्यादा देर तक नहीं ढकना है। बस जो हमने पानी डाला है वो थोड़ा सा पक जाए तब तक कि हमें इसको पका लेना है। तो यहाँ पे मैंने तीन से चार मिनट के लिए इसको पका लिया है। ये देखिए लो टू मीडियम हीट पे अच्छे से ग्रेवी भी हमारी पक गई है और सारी चीज़ें अच्छे से घुल मिल गई है। पनीर डालने के बाद इससे ज़्यादा नहीं पकाना है, इस बात का ध्यान रहे, नहीं तो पनीर जो है वो हार्ड हो जाता है। तो ये हमारा रेस्टोरेंट स्टाइल पनीर बन के रेडी हो गया है। लास्ट में इसमें थोड़ा सा हम फ्रेश क्रीम डाल देंगे।
ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो डालें, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको एकदम रेस्टोरेंट जैसा बनाना है ना तो थोड़ी सी फ्रेश क्रीम इसमें ज़रूर डालें। आप चाहें तो घर की मलाई को थोड़े से दूध में मिक्स करके भी डाल सकते हैं। और ये हमारा restaurant style shahi paneer बनके बिल्कुल रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं इसकी ग्रेवी एकदम परफेक्ट ग्रेवी बनी है, ना बहुत ज़्यादा गाढ़ी है, ना बहुत ज़्यादा पतली है। इसी तरह की ग्रेवी एकदम होनी चाहिए। इस ग्रेवी को मैंने आधे घंटे के बाद तक रख लिया था ना, तब भी ये गाढ़ी नहीं हुई थी। एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी में ये हमारा शाही पनीर बन के रेडी हो गया है। तो बस मलाई डालने के बाद हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। एक से दो मिनट पकाने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे और गैस बंद करने के बाद हम इसे पाँच से सात मिनट के लिए ढक के छोड़ देंगे इसी तरह से। इससे इसका टेस्ट और फ्लेवर ना बहुत अच्छा आ जाता है। उसके बाद इसे सर्व कर लेंगे। और ये देखिए, एकदम परफेक्ट ग्रेवी, परफेक्ट कंसिस्टेंसी और एकदम परफेक्ट कलर आया है। ये देख सकते हैं आप ग्रेवी का कलर और कितना अच्छा टेक्सचर आया है इसका, बिल्कुल सिल्की स्मूथ ग्रेवी बनी है। चाहे तो ऊपर से गार्निश करने के लिए थोड़ी सी फ्रेश क्रीम डाल सकते हैं, ये डालना बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आपको धनिया पत्ती पसंद है तो आप इस पर थोड़ी सी धनिया पत्ती भी ऐड कर सकते हैं। तो आप भी एक बार इस शाही पनीर की रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें। ट्राई करने के बाद रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएँ। Thank you.